अस्सलाम everyone, welcome to my channel. आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी स्पगेटी या चाउमीन बनाने की रेसिपी। बहुत सिंपल है, इजी और बड़ी जल्दी बन जाएगी। तो let's start the recipe. एक पैन में आपने सबसे पहले ले लेना है ऑयल और इसमें मैं डालूँगी थोड़ा सा गार्लिक। फ्रेशली गार्लिक मैंने ग्रेट कर लिया था और ये है तकरीबन टू क्लोव्स हैं। इसको मैं थोड़ा सा सोते करूँगी और ये वाली वेजिटेबल्स मैं यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो अपनी मर्ज़ी से कोई भी वेजिटेबल्स जो आपको पसंद है यूज़ कर सकते हैं, कैरेट भी यूज़ कर सकते हैं। और इसको गार्लिक को हम ऑयल में थोड़ा सोते करेंगे और उसके बाद इसमें हम डाल देंगे चिकन। यहाँ पर मैंने लिया है तकरीबन वन कप चिकन, क्योंकि मैं थोड़ी सी क्वांटिटी में बना रही हूँ स्पगेटीज़। और उसके साथ मैंने तकरीबन हाफ़ टी स्पून इसमें सॉल्ट ऐड कर दिया है। और अब मैं इनको मिक्स करके इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी ताकि जो चिकन है वो गल जाए और उसको कवर करके रख दूँगी for seven to eight minutes. Okay, तो जब हमारा चिकन जो था वो हाफ डन हो गया था तो इसमें मैंने पोटैटोज़ भी ऐड कर दिए थे, क्योंकि पोटैटोज़ थोड़ा टाइम लेते हैं, और फिर उनको कवर करके रख दिया था तकरीबन फाइव मिनट्स के लिए, फाइव टू सिक्स मिनट्स के लिए। तो पोटैटोज़ जो हैं वो गल चुके हैं। अब मैं इसमें विनेगर, सोया सॉस और जो हॉट सॉस होती है वो टू टू टेबल स्पून इसमें मैं डाल दूँगी। और क्योंकि इसमें मैं ज़्यादा स्पाइसेस नहीं डाल रही, इसलिए मैंने थोड़ी सी हॉट सॉस ताकि थोड़ा एक जूसी और खट्टा सा पन आ जाए इसमें, वो ऐड कर रही हूँ। और केचप थोड़ी सी ऐड करूँगी। ये बहुत जूसी बनेगी और आपने इन सब चीज़ों को बहुत ड्राई नहीं कर देना, हल्का सा एक आध बॉयल आएगा तो आपने इसमें चीज़ें ऐड कर देनी है। ये हैं स्पगेटीज़। मैंने स्पगेटीज़ जब मैं बॉयल कर रही थी उसमें थोड़ा सा येलो फूड कलर डाल दिया था, जिसकी वजह से इसका इतना खूबसूरत कलर आ रहा है। और अब मैंने जितनी भी वेजिटेबल्स थी इसमें डाल दी हैं। वेजिटेबल लास्ट में डालने का मकसद यही है कि वेजिटेबल्स जो हैं वो कच्ची कच्ची अच्छी लगती हैं, बहुत ज़्यादा गली हुई अच्छी नहीं लगती। और एंड पे मैंने इसमें ओरिगेनो डाला है तकरीबन हाफ़ टी स्पून, और इसको मैं मिक्स करके थोड़ी देर के लिए कवर कर दूँगी and you are good to go. आपकी स्पगेटीज़ रेडी हैं। तो ये है final look of this chowmein या स्पगेटी। और I hope आपको आज की रेसिपी पसंद आई होगी। Thank you so much for watching this video. Take care. अल्लाह हाफिज़।